दुनिया की हलचल पर पैनी नजर, Padtal Duniya Bhar ki. देखिए, जुड़िए ताकि मिले सही नजरिया जानने और खोजने का, समझने का कि क्या चल रहा है आसपास और सात समंदर पार। आखिर हम हैं ग्लोबल सिटीजन। नमस्कार, Padtal Duniya Bhar ki में आपका स्वागत है। देश हो या दुनिया, हर जगह भूख भूख की तड़प एक ही है। भूख है तो सब्र कर, रोटी नहीं तो क्या हुआ, आजकल दिल्ली में है जेरे बहस ये मुद्दा। दुष्यंत कुमार की इस गज़ल की इस पंक्ति में से अगर दिल्ली को हटाकर Afghanistan कर दिया जाए, काबुल कर दिया जाए या Afghanistan का कोई भी देश कर दिया जाए, तो वहां पर जिस तरह से भुखमरी की कगार पर एक बड़ी आबादी खड़ी है, वह मानवता से हस्तक्षेप की तुरंत मांग करती है। और जब हम बात जियोपॉलिटिक्स की करते हैं, जब हम बात इंटरनेशनल human rights की करते हैं, तब बहुत अफसोस कि ये जो सारे संकट हैं, इन पर चर्चा बहुत कम होती है। इन पे चर्चा शायद इसलिए भी बहुत कम होती है कि इसके पीछे अमेरिका की साजिश का एक बहुत बड़ा हिस्सा है, उसके sanctions का बहुत बड़ा रोल है, बहुत बड़ी भूमिका है। इस पर हम आज बात करेंगे किस तरह से Afghanistan को इतने बड़े संकट में ढकेलने का काम ये जो sanctions हैं जो लगाए गए लंबे समय से वह कर रहे हैं। इस पर हम बात करेंगे प्रबीर पुरकायस्थ से। प्रबीर, आज Padtal Duniya Bhar ki में हम आपसे जानना चाहते हैं कि जो Afghanistan का दृश्य है, जिस तरह की खबरें वहां से हमारे सामने आ रही हैं कि करीब 22 मिलियन लोग भुखमरी के कगार पर हैं, इसके पीछे एक बहुत बड़ा जो कारण और वजह सामने आ रही है वह है कि जो अमेरिका का जो सैंक्शन अभी चल रहा है वह है। तो ये जो पूरा का पूरा Afghanistan को लेकर अचानक जो चिंता भी दिखाई देती है, अमेरिका, भारत, तमाम देश तालिबान के साथ वार्ता भी करते हैं, लेकिन जो भुखमरी का हाल है, जो पूरी की पूरी इकॉनमी वहां कोलैप्स कर रही है, इस पर क्यों नहीं चर्चा हो रही, इस पर क्यों नहीं ध्यान दिया जा रहा?
देखिए, अजीब व गरीब स्थिति है कि हम human rights Afghanistan के बारे में तो काफी गैलन्स ऑफ इंक जिसे कहते हैं बहा रहे हैं कि वहां पर औरतों की क्या हाल होगा, लड़कियों का क्या हाल होगा, वहां पर जो अमेरिका की साथ दे रहे थे सरकार में या सरकार के साथ, अफगान सरकार के साथ, उनकी क्या हाल होगी, ये सब बातें चर्चा लगातार चल ही रहा था। पर वहां पर पूरी पॉपुलेशन इस वक्त भुखमरी की कगार पे है और वहां पर खाने के लिए पर्याप्त खाने की चीजें उपलब्ध नहीं है।
और लोगों के पास खरीदने का शक्ति नहीं है। सबसे बड़ी बात जो है कि वहां पर लोगों को इस वक्त इकोनॉमी विध्वस्त होने के नाते वहां पर लोगों के पास खरीदने का शक्ति भी नहीं है। इसीलिए ये जो एक डरा डरावनी स्थिति उनके सामने है, इसके बारे में चर्चा नहीं है। और ये क्यों है, ये सभी को मालूम है कि Afghanistan की जो सरकारी खजाने के खर्चे थे उसका 80 प्रतिशत एड से चलता था, तो वो एड तो बंद ही हो गया और उसके साथ साथ जो उनकी बैंक की, जो रिजर्व बैंक उनकी है, उनकी जो पैसा जमा था वो जमा था एक्चुअली अमरीकी की बैंकों में, तो वो पैसा अमेरिका ने इस वक्त उस पर रोक लगा दिया Afghanistan में वापस भेजने के लिए। तो अफगान की जो नया सरकार है, तालिबान सरकार है, जिसको स्वीकृति नहीं मिली है दुनिया में करीब करीब किसी भी मुल्क से, तो उन सरकार की इस वक्त ये पैसा अगर उसमें उनके हाथ में नहीं आएगा या कुछ हद तक कुछ पैसा कुछ पैसे उनके हाथ में नहीं आएगा, तो इनके लिए खरीदना बाहर से संभव नहीं है। सिर्फ एड से काम नहीं चलेगा। एड जो हम भेजे हैं बहुत थोड़े हैं उस हिसाब से, ये तो जो दूसरे मुल्क भेज सकते हैं ये बहुत थोड़े हैं, और ये सिर्फ पूरी एड से एक देश नहीं चल सकती। वहां पर इकोनॉमी को रिस्टार्ट करने की जरूरत है, वो रिस्टार्ट हो नहीं सकता अगर एक तरफ से उनके पैसे उनके हाथ में नहीं आएगा, उनकी जो जो एड्स प्रॉमिस थी, लोगों ने दावा किए थे, बोले थे कि हम देंगे, तो वो एड जो है उनके हाथ में पहुंचे। तो ये चीजें जब तक नहीं होगी तब तक ये स्थिति जब बरकरार रहेगी। इसीलिए Afghanistan में प्रदर्शन भी हुए हैं कि हमें खाने दें आप, लेट अस ईट। तो ये जो बात है, एक तरफ तो human rights की इतनी वकालत करते हैं जो मुल्कें, वो इस वक्त इतनी बड़ी एक human rights की ऊपर प्रहार है, उसके बारे में इनकी कोई चिंता नहीं है, न कि अखबारों में, उनकी अखबारों में इसके खास चर्चे भी दिखाई पड़ते हैं।
प्रबीर, दो चीजें आपने कही। एक तो आपने कहा कि सहायता जो अंत एड्स जो अंतर्राष्ट्रीय सहायता जो एक बड़े पैमाने पे Afghanistan की अर्थव्यवस्था को चलाने का काम, लोगों तक राहत पहुंचाने का काम करती रही है। और दूसरा आपने कहा कि जो रिजर्व्स हैं, जो सरकारी जो खजाना रहा है, सरकारी जो खर्च रहा है, उस पर जो अमरीकी कब्जा है, वो सारा का पैसा वहाँ पर है। अभी जो सिविल सोसाइटी है या जो संगठन मदद करते रहे हैं Afghanistan को, वो भी आशंकित हैं क्योंकि तालिबान पे अमेरिका का सैंक्शन है, Afghanistan में तालिबान की सरकार है, तो उनके लिए भी बहुत मुश्किल है वहाँ पर किसी भी तरह की राहत पहुँचा पाना, वो भी तब जब आबादी का एक बड़ा हिस्सा बाहर निकल के बोल रहा है कि हम भूख से मरने के कगार पे खड़े हैं।
देखिए, ये एक अमेरिकी sanctions की एक करामत है कि वो अगर अमेरिकी sanctions किसी पे लगता है तो और बैंक ट्रांजैक्शन करने से कतराता है, क्योंकि अमेरिकी sanctions की कहते हैं कि छुआछूत की बीमारी है कि आपने एक ने किसी सैंक्शन इंस्टीट्यूशन को आपने पैसे भेजे तो आपके और सारे जो पैसे हैं उन पर भी sanctions लग सकता है। इसीलिए ईरान पे जब सैंक्शन लगा, हालाँकि यूरोपियन सरकारों में उस sanctions पे शरीक नहीं हुई, शिरकत नहीं की, कहा कि नहीं ये हमारी जो एग्रीमेंट है ईरान के साथ वो बरकरार रहना चाहिए, ट्रंप सरकार उससे वापस जा रहे हैं। पर ट्रंप सरकार ने जब sanctions लगाया तब कोई भी यूरोपियन मुल्क या उनकी बैंक, इनकी कंपनियाँ तब ईरान के साथ कोई समझाओ, कोई ट्रांजैक्शन करने से का ट्रांजैक्शन नहीं किया। उन्होंने कहा कि हम ट्रांजैक्शन नहीं कर पाएँगे क्योंकि हमारी कोई भी ट्रांजैक्शन ईरान के साथ होगी तो हमारे दूसरे और ट्रांजैक्शंस पर ऊपर ऊपर भी रोक लग सकता है। और ख़ास तौर से जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, बैंक्स है, उन्होंने इनकार कर दिया था। तो ये हालात को देखते हुए देखिए कि अब जो अफगान जो इंस्टीट्यूशंस हैं उनकी क्या हालत है, क्योंकि सत्ता तो तालिबान के हाथ पे है, वहाँ पर जो फेडरल जो रिजर्व बैंक कहेंगे वो भी अब तालिबान के हाथ में है। तो क्या उसके जरिए कोई भी ट्रांजैक्शन होगा वो अमेरिकी सैंक्शन के तहत मना कर दिया जाएगा। सिर्फ इतना ही नहीं, किसी ने अगर भेजा तो उस पर भी sanctions की, जैसे मैंने कहा छुआछूत की बीमारी है, तो उन पर भी sanctions दूसरे तरह के लग सकते हैं।
जुड़ा सवाल है कि जिसकी आशंका लंबे समय से जताई जा रही थी जब तालिबान ने सरकार ली थी और जिसे लेकर बाकी जो पड़ोसी देश देश हैं Afghanistan के, सेंट्रल एशिया के, वह भी चिंतित थे कि अगर सरकार स्टेबल नहीं होती तो माइग्रेशन यानी पलायन की एक बहुत बड़ी समस्या आ सकती है जो पड़ोसी देश सहित यूरोप तक को प्रभावित कर सकती है। ये पहले इराक के समय, सीरिया में जब युद्ध हुआ तब भी देखा गया कि बड़े पैमाने पर वहाँ से सीरिया के रिफ्यूजीज़, Afghanistan के रिफ्यूजीज़ हैं और जिसे लेकर यूरोप बहुत दावा भी करता रहा है कि हम तो बहुत उदार हैं, हमारे यहाँ इतने लोग आए हैं। अभी उन्होंने हाल में भी जो डेटा जारी किया है उस उसके हिसाब से भी ये जो एक समस्या है कि अफगान Afghanistan में जो संकट गहरा रहा है उससे जो अफगानी जनसंख्या पलायन करेगी, रिफ्यूजीज होंगे, वह कितना बड़ा है और इसका असर किस तरह से जो पड़ोसी देश हैं, सेंट्रल एशिया के देश हैं, यूरोप हैं, वह उसकी गिरफ्त में आ सकते हैं।
देखिए, शरणार्थी इस तभी होते हैं, अपने घर से तभी भागते हैं जो हाँ वहां पर जिंदा रहने का साधन जब नहीं होता है। और ये इस वक्त जो है पलायन जो कहें या शरणार्थी जो कहें, ये आपके इसीलिए नहीं हो रहा है कि उनके लिए फिजिकल खतरा है, इसीलिए बहुत बड़े पैमाने जो होने की आशंका है वो है वहां पर इकोनॉमिक रिफ्यूजी होने के नाते कि यहाँ पर वहाँ सस्टेन करने की, जिंदगी चलाने के उनके पास वहाँ पर साधन नहीं होगा। सिर्फ इतना ही नहीं, खाने का सामग्री सामग्री नहीं होगा और खरीदने का पैसे नहीं होंगे। ये मुख्य कारण इस वक्त है। तो ये क्यों इतने बड़े बड़ा खतरा है, लोगों को थोड़ा मानचित्र देखना चाहिए कि Afghanistan लगता है कि कहीं दूर पे है, पर इतना दूर पे है नहीं। मध्य Asia, West Asia, South Asia से लगवा उनके बॉर्डर्स हैं और यहाँ से अगर शरणार्थी निकलते हैं तो ईरान में जाएंगे, पाकिस्तान में जाएंगे, सेंट्रल एशिया के मुल्कों में जाएंगे और ईरान होते हुए, टर्की होते हुए यूरोप भी पहुंचेंगे। अगर देखेंगे कि Afghanistan से सबसे ज्यादा शरणार्थी कहाँ है, तो सबसे ज्यादा पाकिस्तान में है, इसके बाद ईरान में है, दो लगवा देश है, स्वाभाविक है, और इसके बाद जो है यूरोप में है। और यूरोप में इसीलिए है कि वहां पर उनको लगता है कि साधन ज्यादा है तो शायद वहां किसी भी तरह पहुंच जाएंगे, जो अफ्रीका से भी हम देख रहे हैं लोग जा रहे हैं यूरोप की ओर, तो शायद हमारी जिंदगी बदल जाएगी, बच्चों की जिंदगी बदल जाएगी। यूरोप में इस वक्त दूसरा स्थान पे है रिफ्यूजीज Afghanistan से, और इसके पहला स्थान सीरिया का है, तीसरा स्थान इराक है। तीनों मुल्कों में जंग जो छेड़ा गया है वो जंग छेड़ा गया है वेस्टर्न पावर्स के जरिए। लीबिया एक बहुत बड़ा एक बैरियर था एक हिसाब से, गद्दाफी रोक रखा था रिफ्यूजीज को, अब अफ्रीका से भी वो प्रवाह जो है अब यूरोप की तरफ है। तो सवाल ये है कि रिफ्यूजीज इसीलिए होते हैं कि जंग होते हैं, और जंग हम तीन जो सबसे मुख्य आपके रिफ्यूजीज पैदा किए हैं, तीन जंग, इराक, Afghanistan और सीरिया। तो इसमें यूरोपियन देश को देखना पड़ेगा कि आप अगर ट्रूप्स भेजते हैं, तो पोलैंड ने, पोलैंड इराक में ट्रूप्स भेजे थे, अब इराकी रिफ्यूजीज चाहे बेलारूस के जरिए ही आए, जब आते हैं कहते नहीं ये तो साजिश है हमारे खिलाफ, तो आप ट्रूप्स क्यों भेजे थे इराक में? आपको किसने बोला था? तो तो आप अमेरिका के पिट्ठू बन के आपने ट्रूप्स भेजे थे वहां पे। ट्रूप्स आप भेजते हैं Afghanistan में, Afghanistan के रिफ्यूजी आप लेंगे क्या? तो देश तोड़ने के लिए तो आप सोल्जर्स बाकायदा भेज सकते हैं, पर देश से जब टूट के लोग बाहर निकलेंगे तब उनको तो आप स्थान नहीं देंगे, वो तो पार्श्ववर्ती लगवा देशों के ही, पड़ोसी देशों के ही काम हो जाएगा। और कहते नहीं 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 हमारे यहाँ घुसने नहीं देंगे।
इसीलिए ईरान, पाकिस्तान, सेंट्रल एशिया के मुल्कों की बहुत चिंता है कि Afghanistan की अगर कोलैप्स होती है, छोटा देश नहीं है Afghanistan, उसकी अगर आपको आप देखें उनकी पॉपुलेशन इतना छोटा नहीं है, तो अगर वो अगर एक बार पूरा तहस नहस हो जाता है, काफी हद तक हो चुका है, और भी अगर वो सस्टेन नहीं कर पाए सरकार एक अपने वहां पर, तो देखेंगे कि ये प्रॉब्लम बहुत बड़ा निकल के आएगा।
आपसे हम बात करना चाहेंगे ला, लातिन अमेरिका की एक ऐसे देश के बारे में भी जहां से बहुत अभूतपूर्व ढंग से एक जीत हुई है। मैं बात कर रही हूँ चिले की, जहां पर 35 साल के एक नौजवान ने पूरा जो धुर दक्षिणपंथी प्रचार चल रहा था, नियो लिबरल पूरा स्ट्रक्चर था, उसको चुनौती देते हुए बहुत लोकप्रिय अंदाज में जीत हासिल की। और लातिन अमेरिका का पूरा का पूरा अगर आप मानचित्र देखते हैं तो दिखाई देता है कि बड़े पैमाने पे कुछ तब्दीली, कुछ रद्दोबदल हो रही है, जिसमें जो चिले में हुआ जिस तरह से हमारे सामने आया कि गाब्रियल बोरिक सामने आए हैं, जिन्होंने एक ऐसे व्यक्ति को हराया है जिनके बारे में बिल्कुल दूसरे ढंग से प्रचार प्रसार अंतर्राष्ट्रीय मीडिया में था कि एंटीनो क्रास्तो को हटाना, हराना बहुत मुश्किल है, और ख़ास तौर से उम्र का और अनुभव का बहुत दुहाई दी जा रही थी कि इनका जो अनुभव है और लंबी जो एक परंपरा रही है, वो सारा जो घटनाक्रम लातिन अमेरिका में हो रहा है, इसकी कहाँ तक आहट है और इसके पीछे की कहानी क्या है?
अगर आप देखें ये जो बोरिच जो अभी चुनाव में जीते हैं, ये एक अभूतपूर्व चीज है latin america में नहीं, चिली के लिए, क्योंकि चिली में पिनोचे का हार के बाद एक डिसाइसिव कह सकते हैं शिफ्ट है। पिनोचे पहले तो वहां से आईएनडे के सरकार जो थी उसको गिरा के मिलिट्री कू किया, उसका कॉन्स्टिट्यूशन बदला, काफी लोगों को मारा, सब उसके बारे में जानते हैं, उसकी इतिहास, आईएनडे की इतिहास सबके सामने, हालांकि शायद इस वक्त पीढ़ी के पास इतना याद नहीं होगा, हमारे पीढ़ी के लिए तो बहुत ही हमारा याद याददाश्त इसके बारे में है। और ये जो खूनी कह सकते हैं कू वहां पर था, सैकड़ों लोग, हजारों लोगों को मारा था, बहुतों को जेल में रखा था, बहुत ही दर्दनाक इतिहास है चिली के लिए। और latin america में बड़े पैमाने पे इस तरह की कूज, मिलिट्री डिक्टेटरशिप और अत्याचार उस वक्त हुई थी, जिसके पीछे पूरी सीआईए की ताकत थी। और वहां पर अमेरिका कू कराने के लिए तो तुला हुआ था, कहता था ये तो हमारा आ, क्या कहते हैं इन्फ्लुएंस में है, मॉनरो डॉक्टरिन है, यहाँ पर कोई भी देश अगर किसी और से संधि करेगा, किसी वैर ताकतों के साथ संधि करेगा तो हमारी इंटरवेंशन करने की क्षमता है। और इसीलिए उन्होंने क्यूबा में भी मिलिट्री वहां से जो थ्रेट लेके अल्टीमेटली वहां का मिसाइल वगैरह हटाया था। तो उस दौर की बात है ये आईएनडे सरकार को गिराने की। तो कास्ट जो अभी चुनाव हारा है वो बोरिच के सामने, तो कास्ट सिर्फ अपना राइट विंग की बात ही नहीं है, वो इस पिनोचे का सरकार का बहुत तारीफ करता था। और पिनोचे को तो उसने माना था कि ये तो इकोनॉमिक मिरेकल कर दिया है चिली में, जबकि चिली में सबसे ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन ऑफ वेल्थ जो हुआ है पिनोचे का सरकार के बाद ही हुआ है।
पिनोचे का संविधान बदलने की भी बात है, एजेंडे में जो तब्दीली की बात है, तो आखिर जो पिनोचे के संविधान की बात है वह क्या है? उसको बदलने के एजेंडे को घोषित करके ही ये जीत हुई है।
पिनोचे पहला प्रेसिडेंट है दुनिया में जिसको न्यो लिबरलिज्म का आप ये मान सकते हैं कि शुरुआत किया अपने देश में। क्यों? क्योंकि उसने कू के बाद वो उसने जो कहते हैं आपका शिकागो स्कूल जिसने न्यो लिबरल का नींव रखा, उनको बुलाया था कि हमारा इकोनॉमी जो पूरी तरह से न्यो लिबरल बना दो। और जो आप देख सकते हैं कि बिजली की निजीकरण जो बाद में मार्गरेट थैचर करती है, तो उसका पहला शुरुआत पिनोचे ने ही किया था। और संविधान में बहुत सारे ऐसे सिद्धांत लिखे हुए हैं जिसके जरिए अगर आप जनता को मदद करना चाहते हो सरकार के जरिए, तो कॉन्स्टिट्यूशन रुकावट है उसकी। तो बिजली का दाम क्या होगा उसकी प्रिंसिपल भी उसमें इलेक्ट्रिसिटी एक्ट में डाला गया है कि इस दाम पे देना पड़ेगा, इससे कम नहीं हो सकता। तो मतलब सरकार के हाथ पैर बहुत चीजों में बांध दिया था, खास तौर से जो सोशल सिक्योरिटी की जो बातें हैं उसमें जो कह सकते हैं शिकागो स्कूल की इकोनॉमिक अभिधान जो था उसको कॉन्स्टिट्यूशन में डाल दिया था। तो वो सिर्फ रजीम बदलने की बात नहीं, पिनोचे को हटाने की बात नहीं, वो जो ढांचा है उसको अगर बदलना चाहते हैं तो कॉन्स्टिट्यूशन बदलना पड़ेगा। और बोरिस का जो कैंपेन रहा है यही रहा है कि हम कैंपेन अब जो अब प्रवाह चल रहा है इस वक्त कॉन्स्टिट्यूशन बदलने की, वहां पर एक रेफरेंडम भी हुआ है जिसके जरिए ये कहा गया है कि कॉन्स्टिट्यूशनल नया कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जाएगा, उसकी तैयारी उसकी प्रक्रिया जारी है। तो प्रेसिडेंट अगर गैर ताकत आता इसका तो शायद एक कॉन्स्टिट्यूशन बनना और कॉन्स्टिट्यूशन वहां पर कायम होना बहुत मुश्किल हो जाता। इसीलिए बोरिस का जीतना बहुत जरूरी था और बोरिस अगर नहीं जीतता तो शायद पिनोचे का कॉन्स्टिट्यूशन बदलता भी नहीं।
सवाल सिर्फ Afghanistan का नहीं, सिर्फ Afghanistan में भुखमरी का नहीं या चिले में हुई परिवर्तन की पूरी की पूरी आंधी की नहीं। सवाल बहुत तीखा और साफ है कि अगर हम अपने देश से प्यार करते हैं तो हमें अपने देश के लिए दुनिया से प्यार करना बहुत ज़रूरी होगा। युद्ध में पड़ोसी झुलसा रहे तो हम सुरक्षित नहीं रह सकते और इस पर बहुत तीखी पैनी नज़र बनाए रखना बहुत ज़रूरी है। देखिए, लाइक करिए NewsClick, Padtal Duniya Bhar ki. शुक्रिया।